हेलो एवरीवन, मैं हूँ शमा और आप देख रहे हो मेरा channel SimpleBeautyAndLifestyle In Hindi. तो आज के वीडियो में मैं होम और किचन दोनों से रिलेटेड आपके साथ कुछ टिप एंड ट्रिक शेयर कर रही हूँ, क्योंकि diwali आ रही है, फेस्टिवल सीज़न है, तो ये tricks and tips home and kitchen दोनों के लिए इसीलिए मैंने ऐड की है। आई होप आपको पसंद आएंगे। कौन सी टिप आपको ज़्यादा अच्छी लगी है ज़रूर बताइएगा, और अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कौन सी टिप आपको ज़्यादा पसंद आई है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। क्या होता है, कभी-कभी हम आलू जब बॉयल करते हैं आप पराठे बनाने के लिए, तो आलू जब ओवर कुक हो जाता है ना, तो उसमें ये होता है कि फीलिंग सही से नहीं आती और पराठे हमारे फटने लगते हैं। तो एक छोटी सी टिप दे रही हूँ, आई होप आपको पसंद आएगी। तो एक फ्रेश ब्रेड लिया है, फ्रेश ब्रेड के साइड्स हमें निकाल देंगे इस तरह से, और हाँ वाइट या ब्राउन दोनों ही ब्रेड आप ले सकते हैं, और इस तरह से इसका चूरा बना लेंगे। ये आप मिक्सर में भी कर सकते हैं या ऑलरेडी आपके पास ब्रेड क्रम्स पड़े हैं तो उनका भी यूज़ कर सकते हैं। अब आप इस आ, जो ओवर कुक आलू है उससे आप आराम से टिक्की बना सकते हैं, पराठे बना सकते हैं। जो ब्रेड क्रम्स होते हैं ना, वो आलू के एक्स्ट्रा मॉइस्चर को सोख लेते हैं और फिर उनको थोड़ा हार्ड बना देते हैं और ये टेस्टी भी बनते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे टिक्कियाँ बन के रेडी हो गई हैं और बिल्कुल भी टूटी नहीं है। तो इस तरह से आ, ब्रेड का यूज़ कर लीजिए एक, अगर ब्रेड क्रम्स नहीं है तो फ्रेश ब्रेड को भी आप इस तरह से पेस्ट बना सकते हैं उसमें मिला के। अब जो सेकंड टिप है हमारी वो है दूध को लेकर के। अक्सर क्या होता है कि दूध जब बॉईल करते हैं तो नीचे से या तो दूध लगने लगता है या फिर नीचे की तली में जम जाता है। तो उसके लिए थोड़ा सा पानी पहले डाल लीजिएगा, तीन चार चम्मच आरओ का पानी डाल लीजिए इस तरह से फ़िल्टर का पानी। उसके बाद से हम इसमें दूध का पैकेट खाली कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। उसके बाद से जैसे रेगुलर दूध हम यूज़ करते हैं वैसे यूज़ करेंगे। अब आप देखेंगे कि जो नीचे की तरफ दूध लगने लगता है, बर्तन हल्का होने की वजह से वो नहीं होगा। और इसको थोड़ा सा आप जैसे बॉईल करते हैं वैसे बॉईल कर लीजिए और यूज़ में लाइए। तो नेक्स्ट जो मेरी टिप है इस तरह के कंटेनर पे है। ये कंटेनर जो है बाहर से अगर हम खाना ऑर्डर करते हैं ना तो ये उसमें आता है, तो मोस्टली तो ये हम फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ है जिससे हम फ्रीज़ में बहुत सारी चीज़ें स्टोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें लिड भी होता है और बिल्कुल परफेक्ट है। फ्रीज़ में कम स्पेस, अगर छोटी फ्रीज़ है या स्पेस बहुत लेते हैं बर्तन आपका, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। थोड़े-थोड़े बचे हुए खाने जैसे आटा है, चावल है, बिस्किट है, उनको स्टोर करने के लिए ये परफेक्ट है। फूड ग्रेड होता है ये प्लास्टिक, तो ये जो हानिकारक भी नहीं है सेहत के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह के सारे बॉक्सेस को वॉश करके रखा है और अलग-अलग चीज़ें मैंने इसमें स्टोर की हैं। चावल बचे हुए हैं, पनीर है, आटा है, उसको मैं स्टोर करके रखती हूँ और एक के ऊपर एक रख देती हूँ ना, तो पूरा जितना भी स्पेस है वो मेरा बच जाता है इसमें।
नेक्स्ट जो टिप है, आटे की टिप है, जैसे आटा थोड़ा बच जाता है तो हम इसको ऐसे ढक के रख देते हैं और फिर यूज़ करते हैं तो आप पाते हैं कि ऊपर की साइड में एक पतली सी पपड़ी टाइप की जम गई है और नीचे भी आटा जब हम निकालते हैं तो काफ़ी सारा आटा उसमें चिपका होता है। तो जब भी आप आटे को स्टोर करें, बचा हुआ आटा जो है तो उसके लिए थोड़ा सा ऑयल हाथ में लगा लेंगे, हल्का सा कुकिंग ऑयल ले लीजिए और उसको हाथ में लगा लीजिए। लगाने के बाद नीचे की साइड में, ऊपर की साइड में इस तरह से बचे हुए आटे को रोल कर लीजिए और जिस भी कंटेनर में या बाउल में जिसमें भी आपको स्टोर करना है, ऐसे स्टोर करिएगा। अब जब आप आटा निकालेंगे तो नीचे भी ये चिपका नहीं रहेगा, बर्तन भी आपका क्लीन रहेगा और ऊपर जो पपड़ी जम जाती है जिससे आटा थोड़ा वेस्ट होता है वो भी नहीं होगा और पूरा फ्रेश आटा आपको मिलेगा। और जब पपड़ी जम जाती है ना तो उसमें रोटियां बनाने में बहुत मुश्किल होती है, तो ये बहुत ईजी है इसको फ्रेश निकालना ऐसे। जैसे कि मैंने बताया था कि kitchen hacks नहीं है इसमें, और भी आपको होम hacks इसमें मिलेंगे। तो जैसे कि दिवाली आ रही है, बहुत सारी क्लीनिंग चल रही होगी और बहुत सारी तैयारियां चल रही हैं, तो पुरानी चीज़ों का मेकओवर भी इसी में मैंने बताया है। तो आपको अगर कोई चीज़ ऐसी लगती है जिसका मेकओवर ज़रूरी है तो ये ये पाँच मिनट में ये आप मेकओवर कर सकते हैं। यहाँ मैंने पॉट लिया है, आप पुरानी बॉटल कोई भी डेकोरेट का आइटम है आप वो ले सकते हैं। इनफैक्ट टेबल वगैरह है उसका भी मेकओवर आप इसी तरीके से कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल तरीका है। ये वुड का पॉट है और इसको मैंने फेंका नहीं है और मैंने सोचा था कि इसका कुछ डीआईवाई करूँगी। तो यहाँ पे जो ये मैंने टेप ले रखा है ना, वो इलेक्ट्रिक टेप है, मार्केट में दस रुपये का आई थिंक ये मिल जाता है। और मैंने मल्टी कलर के ये मैंने रखे हैं इसमें। तो ये वायर वगैरह के लिए इलेक्ट्रॉनिक टेप आता है ना, वही वाला ये टेप है। और इसको इस तरह से ऊपर से कॉर्नर से मैं चिपका रही हूँ। इससे क्या होगा कि नीचे जो कटफट है वो भी इसमें स्टिक हो जाएगा, जो भी वुड का निकला हुआ पीस है। और ऊपर से एक बॉर्डर भी इसमें बन के रेडी हुई है। इसी तरह से हम आगे करेंगे इसमें सेकंड पार्ट। तो यहाँ आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने थ्री कलर इसमें यूज़ किए हैं और थ्री कलर यूज़ करके मैंने इस वुड के पॉट को बिल्कुल भी चेंज कर दिया है। इसमें ना पेंट किया है हमने, ना ही कोई लेस लगाई है। बस पाँच मिनट में ये बन के, पाँच मिनट क्या बहुत कम टाइम में ये आपका बन के रेडी हो जाएगा। मल्टी कलर यूज़ कीजिए, मल्टी कलर यूज़ करने से ये थोड़ा सा कलरफुल लगेगा और अच्छा भी लगेगा देखने में। तो बहुत ख़राब स्थिति थी इसकी, आपने देखा था। और अभी हम इसको लास्ट में ऊपर की बॉर्डर भी इसी तरह लगा देंगे और इसको कट करके इसकी फिनिशिंग दे दूँगी मैं। ये देखिए यहाँ से साइड से कट कर रही हूँ और इसको हम फिनिश कर लेंगे नीचे की तरफ लगा के अंदर। और इसी तरीके से मैं ये पूरा, इसका पूरा ऊपर का पार्ट रेडी कर लूँगी, यहाँ से लेके यहाँ तक।
तो गाइस थ्री कलर्स यूज़ किए हैं मैंने, ग्रीन, ब्लैक एंड रेड। और नीचे तक इसी तरह से मैंने इसको कवर किया है। डबल डबल लाइनें लगाई हैं, फटाफट ये हो गया है। और बहुत सारे टेप बचे भी हैं, उसमें ज़्यादा यूज़ भी नहीं हुआ है। मैं दिखाती हूँ आपको, सारे के सारे टेप वैसे ही हैं। तो इनका यूज़ करके आप कुछ भी डेकोरेट कर सकते हैं और किसी का भी मेकओवर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो टिप है वो पनीर को लेकर है। अक्सर आपने देखा होगा कि जिनके पास पनीर होता है उनके डब्बे में पनीर के साथ पानी भी रखा होता है। इससे पनीर ख़राब नहीं होता और पनीर सॉफ्ट बना रहता है। तो अगर आपके पास भी बचा हुआ पनीर है, आप नेक्स्ट डे यूज़ करना चाहते हैं या एक दिन दो दिन के बाद यूज़ करना चाहते हैं, तो एक कंटेनर ले लीजिए, लीड वाला कंटेनर लीजिए और इस तरह से पनीर रख के उसको इतना पानी डालिए कि वो डीप हो जाए पनीर और फिर इसका इस्तेमाल कर लीजिए। अगर पनीर आपको कल भी नहीं यूज़ करना है, परसों यूज़ करना है, तो फिर क्या करिए, इसका पानी आपको लगातार हर दिन चेंज करना है जब तक कि आपको स्टोर करना है। इसी तरह से आपको स्टोर करना है, पानी बदलते रहना है, ये फ्रेश बना रहेगा और सॉफ्ट भी बना रहेगा। अक्सर क्या होता है, कुछ ऐसे पैकेट्स होते हैं जिनको पूरा खाली हम कंटेनर में नहीं करते हैं और थोड़े-थोड़े आइटम्स जो हैं पैकेट में रह जाते हैं। तो पहले भी मैंने इस पे हैक डाला है कि आप चाकू गरम करिए और साइड से ऐसे आ, कट लगाइए। चाकू गरम होता है तो प्लास्टिक चिपक जाती है और वापस से वो सील हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे मैंने लगाया। सेकंड चीज़ है कि आप स्टेपलर से भी इसको इसी तरह कर सकते हैं, लेकिन अगर स्टेपलर से आपको लगता है कि नहीं सही है, खाने की चीज़ों को नहीं करना चाहिए, तो सबसे बढ़िया तरीका है कि आप हेयर पिन का यूज़ करें। इस तरह से जहाँ तक खाना है या जो भी आइटम है उसमें वहाँ तक इसको पैक कर लें और इस तरह से एक हेयर पिन आप लगाएं। ये देखिए, एक या दो ऐसे हेयर पिन लगा लीजिए और ये बैग में भी आप रख सकते हैं ट्रैवल करते टाइम और इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। पैकेट में कोई कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे और ये सील रहेगा इस तरीके से। तो आपको जैसे सही लगे उस तरह से आप इसको सील कर सकते हैं। हेयर पिन का आइडिया भी बहुत ही अच्छा है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे लिया है मैंने कैरी बैग और कैरी बैग जो है बिल्कुल सॉफ्ट वाला जो कैरी बैग आता है ना, जो ट्रांसपेरेंट वाला होता है, उस तरह का कैरी बैग लिया है। ये छोटा बड़ा जो भी आपके पास हो ले ले और एक गोल साइड का ना कैप ले लें या कुछ ऐसा गोल ले लें जिससे आप गोल कट कर सकते हैं। तो इस तरह से निशान लगा लीजिए और उसी गोलाई को कई बार फोल्ड करके उसके गोल गोल पीसेस कट करने हैं हमें। तो पहले लंबी लंबी पट्टियाँ कट कर लीजिए, फिर एक साथ उसको रखिए और फिर गोल पीसेस कट कर लीजिए, कट कर लीजिए। तो इस तरह से कट कर लिया है और अब इसको किसी भी डिब्बी में, कंटेनर में, कहीं पे भी आप इसको सेट कर लीजिए। तो इस तरह से कहीं पे भी रख लीजिए आप। ये मैंने रख लिया है और ये जो आ, बना रहे हैं ना हम, वो ज़्यादा क्वांटिटी में लगता है, इसीलिए ज़्यादा पीसेस मैंने इसमें बनाए हैं। तो ये बना लिया मैंने।
यहाँ पे कोई भी गहरा बर्तन ले लीजिए तो मैंने यहाँ पे ले लिया है कप और इसमें करीबन दो चम्मच हम गुलाब जल डाल लेंगे, रोज़ वाटर। तो ये मैंने डाल लिया है दो चम्मच। किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं इसमें। और उसके बाद से इसमें जो सेकंड चीज़ हम मिलाएँगे वो होगा नारियल का तेल। तो कोई भी नारियल तेल जो आपके पास है, जो आप यूज़ करते हैं, वो आप ले लीजिए और इसमें इसको मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे नारियल का तेल मैं मिक्स कर रही हूँ और सेम क्वांटिटी में हमें डालना है। ये देखिए, ये पड़ गया। अब तीसरी जो चीज़ है ना इसमें, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। आ, ये स्किन को मॉइस्चराइज रखती है और साथ साथ आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देती है। तो ये है ग्लिसरीन। बीस पच्चीस रुपए का मार्केट में आता है, छोटा बड़ा सब आता है, आप बहुत इजीली ये मिल जाएगा। एक चम्मच हमें वो डालना है और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है आपस में। एक एक मिनट का करीब समय दे के ना इसको अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए आपस में। जो भी चीज़ें हमने बनाई हैं वो जो ये सर्कल कट करके रखा है उसमें हम इस तरह से मिक्स कर देंगे। जितना ज़्यादा आपके पास लिक्विड है सभी डाल दीजिए क्योंकि वो सोखेगा और सोखने के बाद वो सेट हो जाएगा। तो इस तरह से हिला लीजिए और 10 मिनट करीब इसको सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। अब ये हमारा नेचुरल मेकअप रिमूवर बन के रेडी हो गया घर पे, बस एक दो रुपये में बन जाएगा। और यहाँ पे जो बेस से लेके जो भी हम अपने स्किन पे यूज़ करते हैं मेकअप की चीज़ें, वो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। तो जो मेरे पास जल्दी जल्दी में मिला वो मैं लेकर आई हूँ। तो काजल लगाया है, लिपस्टिक लगाई है और भी एक लिपस्टिक है और साथ साथ फाउंडेशन भी मैंने नीचे पहले लगाया है। तो इस तरह से लगाने के बाद इसको थोड़ा सा हिला लीजिए यूज़ करने के पहले और इस तरह से एक जो है इसका पैड निकालेंगे, जैसे एक पीस निकाला और इस तरह से हम क्लीन करने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए सारा मेकअप जो है ना मेरा, वो सारे अच्छे ब्रांड्स के हैं और वाटर प्रूफ हैं सारे। और आप देख सकते हो कि बहुत ही आराम से मेकअप रिमूवर बन के रेडी हो गया है। मार्केट में दो ढाई सौ के एक मतलब लिक्विड का वो आता है पैकेट, लेकिन बहुत इजीली आप इससे मेकअप रिमूवर बना सकते हैं। मैंने पुराने जो है कैरी बैग का यूज़ किया है, वो भी आपका पड़ा रहता है, आप फेंक देते हो। और ये देखिए इसकी हालत देखिए किस तरह से इसने पूरा मेकअप को रिमूव किया है। ये मेरे फिंगर में लगा है, उसको भी मैं क्लीन करूँगी। और आप हाथ देख सकते हो, एक बारी और मैं रैंडमली इसी तरह से इसमें लगा रही हूँ ताकि एक बारी और आपको समझ में आए कि कैसा वर्क करेगा। तो ये हो गया लाइनर काजल जो भी है अच्छी क्वांटिटी में मैंने लगा लिया है। ये लग गई लिपस्टिक, ये देखिए ये लिप्स लिपस्टिक लगाई है और ये एक और है लिप लाइनर, इसको भी मैं इसी में लगा दे रही हूँ। ये देखिए ये लग गया और अब आपके सामने ही मैं।
इसको रिमूव करने की कोशिश करूँगी तो एक पैड बस सिंपल लीजिए जो आपने बना के रखा है। एक पीस निकाल रही हूँ, ये देखिए एक पीस निकाल लीजिए और एक ही स्वाइप में आप देखिए कितना क्लीन कर रहा है ये। ये देखिए एक स्वाइप भी में ही पूरा ये आपका मेकअप क्लीन कर देगा। और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें ग्लिसरीन मैंने मिलाया है, ग्लिसरीन का काम होता है आपकी स्किन को जो है रूखा नहीं रहने देगा, ड्राई नहीं होने देगा। तो आप डोंट वेरी, ये आपकी स्किन को ड्राई भी नहीं होने देगा। उसमें ऑयल भी है तो वो आपकी स्किन को ड्राई बिल्कुल नहीं करेगा। तो आज की वीडियो गाइस यही थी। वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। हैक पसंद आता है आपको कौन सा हैक ज़्यादा अच्छा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, क्योंकि इससे बहुत मुझे ये मिलता है ना कि क्या आप देखना चाहते हो किस तरह का, तो ये बहुत ज़रूरी है, आप ज़रूर मेंशन करिएगा। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बहुत सारी तरह तरह की वीडियो इस पर अपलोड होती हैं। Thanks for watching, bye.